हेलो इस्टुडेंट स्वागत आपका आमारी यूटूब चैनल बेस्ट नर्सिंग आ रहे हो जस्ट इन फॉर्मेशन में स्टुडेंट बेस्ट नर्सिंग, मेस्ट नर्सिंग, फार्मेसी, डेमल्ट, पेरामेडिकल, नीट सभी परकार की न्यूज एंड अप्टेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस करे इस्टुडेंट इस वीडियो में हम बात करने वाले नीट यूजी के बारे में कि नीट यूजी में जो 2021 में एडिमिसन होगा, वो किस परकार आपको फोरम बनना है नीट का फोरम बनने की स्टार्ट डेट और लास्ट डेट कितनी हैं और साथ ही हम बात करेंगी की चालान कितने रुपे का कटेगा तो इस वीडियो में हम सभी टोपिक के बारे में बात करेंगे आप वीडियो को देख लीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा तो स्टुडेंट आपको फोरम बनने के लिए एंटिय नीट की वेबसाइट पर जाना होगा और इस वेबसाइट पर आपको सो कर रहा है पब्लिक नोटिस एन्वेटिंग ओलाइन एप्लिकेशन फोरम नेशनल इलेजिबलेटी कम इंट्रेस टेस्ट नीट यूजी 2021 रजिस्ट्रेशन तो इस पर आपको किलिक करना है जैसे आप इस पर किलिक करेंगी तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा आपको स्क्रोल डाउन करना है और यहाप पर आगया आपका ओलाइन रजिस्ट्रेशन फोरम तो आप पर आपको एप्लिकेशन फोरम जिसका है फोरम बढ़ना है उसको सलेक्ट करना है उसके बाद आपको एप्लिकेशन नम्बल लिखना है पासवर लिखना है और शिक्रेटिव पिन लिखना है और उसके बाद आपको केप्चर लिखना है और सायन अप कर लेना है अगर आपने पहले से इन रिजिस्ट्रेशन आइडी नहीं बनाई है तो आपको new registration का option दिया जा रहा है इस पर आप new registration कर लीजिएगा उसके बाद आप इस forum को बरिए और sign up कर लीजिए sign up करने के बाद आप अपना forum apply कर सकते हो अब हम बात करते हैं कि forum कब से कब तक भरे जाएंगे और कितना चालान इसमें कटेगा तो आप यह notice देख पारे हो NTA की तरफ से notice आया 13 जुलाई को यह notice आया यह सब कुछ आप पढ़ लीजिए इसमें सब कुछ दे रखा है मैं आपको इसमें से important बता दूँगा कि क्या क्या important है इसमें यह देखिए दोस्तों जो first number पर आ रहा है वो आ रहा है online forum बनने की date तो online forum बनने की date है 13 जुलाई 2021 से लेके 6 अगस 2021 तक आप forum बर सकते हो और जो आप transaction करेंगे उसकी last date है 7 अगस 2021 अगर आपके forum में कोई दिक्कत आ गई है तो आपको सही करने के लिए 8 अगस्ट से लेकर 12 अगस्ट तक समय दिया जाएगा आप forum सही कर सकते हो उसके बाद जो exam लगेगी उसका center आपको दिया जाएगा 20 अगस्ट को 2020 को और जो admit card download करना होगा तो admit card आपका exam के 3 दिन पहले आजाएगा आप download कर लिजिएगा जो neat की exam लगेगी वो 12 सित्वंबर को लगेगी संडे गो exam में आपको total 3 गंटे मिलेगे neat की exam का समय रहेगा आपका 2 बज़े से 5 बज़े तक और जो आपको नीचे देर का है center date shift या आपको एडिम्ट कार्ड में दिया जाएगा तो यह सब कुछ इसमे इंप्रोटेंट था और साथ ही हम बता दे कि जो neat में क्यूस्टन आएंगे वो एक्सवस्टी क्यूस्टन आएंगे physics, chemistry और biology में से biology में आपकी बोटनी and geology दोनों subject आती है तो आपका syllabus रहना वाला वो रहने वाला है physics, chemistry, biology तो आप physics and chemistry और biology की तैयार कीजिए आपका इडिम्ट योजी में सेलेक्शन हो सकता है अगर आप अच्छे से तैयारी करेंगे तो तो student आपको समझ में आ गया होगा कि आपका फोरम बनने की date है आपका ट्राइंजेक्शन होगा उसकी 7 अगस्त को है और जो आपको फोरम में कोई दिक्कत आ गए उसको करेक्शन करना चाते हो तो उसकी 8 अगस्त से लेकर 12 अगस्त तक आपको date दी गई है और आपको exam CT मिल जाएगी 20 अगस्त को कि कौन सी CT में आपके exam होगा वो सब कुछ पीश अगस्त को आपको पता चल जाएगा और admin card की रही बाद admin card आपको exam की 3 अगस्त की तीन दिन पेले मिल जाएगा आपके exam होगी 12 सितंबर 2021 को आपको time दिया जाएगा टोटल 3 गंटे का time दिया जाएगा 186 question करने के लिए exam का time रहेगा 2 बज़े से 5 बज़े तक तो ये notice में एक दे रखा था आप अपने साफ से पढ़ लीजिएगा और क्या case में दे रखा है student अब हम बात करते कि जो net का फोरम बरेंगे उसमें कितना चालाल लगेगा तो general के लिए 15 सुरुपे है EWS और OBC के लिए 14 सुरुपे लगेगे और HTSC, PH के लिए 8 सुरुपे लगेगा ये फीस आपकी application फीस है यानि फोरम बनने की फीस है आप ये फीस online debit card, credit card, net banking आदि कि थुरू कटवा सकते हैं तो ये चालान के बारे में हमने आपको बता दिया कि net UG में जो फोरम बना जाएगा उसका चालान कौनसी केटिगरी का कितना है आप देख लिजिए अब हम बार्त करते है age and eligibility की net UG का फोरम बनने के लिए आपको eligibility होनी चाहिए वो है बारवी पास एक्सिमें एज 25 एर और जिसकी उमर 25 एर तक है वो भी पोरम बढ़ सकता है लेकिन जिसकी age 16 एर से वो पोरम नहीं बढ़ सकता और जिसकी age 26 एर से वो पोरम नहीं बढ़ सकता है आपकी ये age limit 31-12-2004 के अनुसार है net UG के रूल के साफ से आपको age reaction extra दिया जाएगा तो आपने बता दिया fees और important ads सब कुछ इसमें बता दिया है eligibility age आपको बता दिया है आप अपना फोरम फिलफ कीजिए और net UG का exam दीजिए तो student इस वीडियो में यही बताना था कि आपका net UG का फोरम आज चुका है आप फोरम अप्लाइ कर सकते हो अगर student आपको किसी परकार का डाउट हो तो हमें comment करके बताए साथ या आप हमारे WhatsApp गुरूप टेलिग्राम गुरूप पेसु गुरूप पर भी जुड़ सकते हो link description में दिया गया है thank you for watching मिलते है next वीडियो में